Welcome viewers, Raj kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मेथी की खस्ता मठरी। ये बहुत अच्छी बनती है, आप इन्हें एक बार ट्राई करके अवश्य देखें। आप इसे मेरे तरीके से बना करके देखें, ये आपको अवश्य पसंद आएंगी। इसके लिए मैंने यहाँ दो बड़े कप मैदा ली है। मैदा में कम से कम दस से बारह काली मिर्च कूट के डाल दी है। अब एक चम्मच नमक डाला है, आप नमक अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच अजवाइन ली है जिसको रगड़ के डाल दिया, जिससे उसकी खुशबू इनहेंस हो जाए। अब इन सबको अच्छी तरह से डाल देंगे। अब इसमें एक बड़ा चम्मच मेथी, Kasoori Maithi डाली है। अब इसमें आधा कटोरी के लगभग मैंने रिफाइन ऑयल लिया है जिसको कि डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से रिफाइन को इसमें मिला दिया है, जिससे कि वो अच्छी तरह से मैदा में मिल जाए। और इसे अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के मैदा में मिला देंगे। जब आपके लड्डू सा बनने लगे तो आपकी परफेक्ट मोइन है। अब जब आपका परफेक्ट मोइन और ये मिल जाए तब इसमें मैंने यहाँ एक गिलास के लगभग पानी लिया है और उससे मैदा को अच्छी तरह गूंद लिया है। डो ऐसा होना चाहिए जो पूड़ी से नरम हो लेकिन रोटी के आटे से थोड़ा सा टाइट हो। इसको आप अच्छी तरह से गूंद लें और ये थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। आप इसे गूंदने के बाद में इसमें से पूड़ी के आकार की लोई तोड़ लें और इन पूड़ी, पूड़ी के आकार की लोई को तोड़ करके रख लें। जब ये टूट जाए तब आप इसे हथेली की सहायता से दबा दें, आपकी मठरी तैयार हो जाएंगी। इसी प्रकार से सारी मठरियाँ आप तैयार कर लें। ना ज़्यादा मोटी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली। आप हाथ की सहायता से ही इन्हें हथेली की सहायता से तैयार कर सकते हैं। इस तरह से आप सारी मठरी तैयार कर लें। अब हम इसके लिए ऑयल गरम करेंगे। मैंने रिफाइंड ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करने के लिए रख दिया था। यह ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। इसमें हमने एक मैदे का टुकड़ा डाल करके देखेंगे, अगर वो उछल करके ऊपर आ जाता है तो आपकी तेल तैयार है। अब गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे और सारी जो मठरियाँ हमने ली थी उनको इसमें एक एक करके डाल देंगे। और जब सारी मठरियाँ डल जाएं तो गैस की फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए इन्हें मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मेरे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक भी अवश्य करें। अब इन्हें इसी तरह से तल लेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन कलर इनका हो जाए और तो ये अंदर तक सिक जाएंगे। आप इन्हें तेज़ गैस पर ना सेकें, ये कच्ची रह जाएंगी, इसलिए मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें कम से कम दस से बारह मिनट अच्छी तरह से सिकने दें, जिससे ये अंदर तक सिक जाएँ। आपकी गर्मा गर्म खस्ता मठरी तैयार है। इस तरह से सारी मठरियों को आप तैयार कर लें और इन्हें चाय के साथ या इवनिंग स्नैक्स के तौर पर एंजॉय करें। Thanks for watching and enjoy it.